खत्म होने के बाद हमारे बीच सांसद सुधीर गुप्ता Neemuch जिले के दौरे पर आए हैं। क्या रहा मानसून सत्र और कैसी रही व्यवस्थाएं और क्या मिला देश को, आइए जानते हैं। भाई साहब, मानसून सत्र खत्म हो गया, कैसा रहा और क्या उपलब्धियां मिली?
देखिए, बहुत बड़ी चीज़ थी कि देश में परिवर्तनकारी एक माहौल था। भारत बहुत तेजी से वैश्विक प्रतिस्पर्धाओं को क्रॉस करते हुए आगे बढ़ रहा था। उस दौर में सबसे बड़ी भूमिका लोकसभा की होती है, जहां नए कानूनों पर काम होता है। हालांकि हमने सारे कानून जो मन के अंदर बनाए थे वो पारित किए हैं, मगर इसे दुर्भाग्य कह दें कि लोकतांत्रिक व्यवस्था पर जिसे अब भरोसा नहीं है या जो 1975 की इमरजेंसी जैसे हालातों को ही सही मानते हों, ऐसे दल कांग्रेस ने लगातार बायकॉट किया, सदन चलने नहीं दिया, चर्चाओं में अवरोध बनाया और जिस विषय पर चर्चा मांगी थी उसके लिए समय देने की बात सार्वजनिक रूप से राजनाथ सिंह जी ने, अमित शाह जी ने कही, उससे भागे। और जब मोदी जी रिप्लाई करने आए तो एन रिप्लाई के वक्त पर विरोध करते हुए बाहर निकल गए। यानी जिन लोगों का प्रजातांत्रिक व्यवस्थाओं पर भरोसा नहीं है, आज हमने जिन कानूनों को बनाने का प्रयास किया, अंतिम दौर में ही हमने CRPC, IPC और एविडेंस एक्ट को नए प्रक्रियाबद्ध तरीके से लाने का प्रयास किया था।
ये
आवश्यकता थी उसमें डिबेट हो, हमने जॉइंट पार्लियामेंट्री कमेटी को वो सौंप दिया है ताकि वो देश भर के तमाम लोगों से और इस संबंध में क्या लोगों की इच्छाएं वो दे, ताकि आने वाले समय में भारत ऐसे सशक्त कानून बना सके जहां अपराध शून्य हो, जहां लोग सामान्य रूप से अपने जीवन को अच्छे से चला सके और देश के विकास में काम कर सके।
एक बड़ा निर्णय हुआ कि कोर्ट में लोगों की चप्पलें गिर जाती थी तारीखों पर, 20-20, 25-25 साल केस चलता रहता था। अब शायद पार्लियामेंट में जो संशोधन आया उसमें 3 साल से ज्यादा केस चलेगा नहीं।
नहीं, इसमें एक स्पष्ट ये कर दिया गया है, जैसे उदाहरण के लिए टीआई को कोई गवाही देनी है, पुलिस अधिकारी को कोई गवाही देनी, तो उसकी गवाही पहले ही दिन ले ली जाएगी और उसको बदलने की बातें बदलने के चांस खत्म हो जाएंगे। वो ऑडियो के माध्यम से, वीडियो के माध्यम से अपनी बात स्पष्ट रूप से कोर्ट को कह देगा, कोर्ट उसको रिकॉर्डेड कर लेगा। गवाहों को अपने बार बार बयान बदलने के मौके नहीं रहेंगे, वो अपने बयान को एक बार दर्ज करा लेगा। और अगर कोई इसमें कोताही बरतता है, जैसे कोई अपराध हुआ, कोई चोरी हुआ, तो फॉरेंसिक लैबों के माध्यम से चेक करके उपलब्ध कैमरों को ही साक्ष्य मान लिया जाएगा और उनको उससे संबंधित दंड तत्काल सुना दिया जाएगा। और लंबे समय तक केस जो उलझते रहते हैं अनुपस्थिति, तारीख बढ़ाने के, जैसे दाऊद इब्राहिम जैसे केस में देखते हैं, कोर्टें कहती तामील नहीं हुआ, उपस्थित नहीं है, पहले उपस्थित करो फिर सुनवाई करेंगे फिर फैसला देंगे। अब भारतीय कोर्टें डे टू डे सुनवाई करेगी, अनुपस्थिति में भी सुनवाई करेगी और अपने फैसले सुनाकर अगर वैश्विक परिस्थितियों में भेजना है तो इंटरपोल को मैसेज कर दिया जाएगा कि ये भारत का अपराधी है और इसे दुनिया में से कहीं भी से भी पकड़कर लाया जाए। लोगों को झूठे गवाह देने वालों को भी सजाएं निर्धारित होगी, झूठे प्रकरणों में फंसाने वाले लोगों की भी सजाएं निर्धारित होगी। और इसलिए भारतीय कानून अब अंग्रेजी व्यवस्थाओं को छोड़ते हुए अपने खुद के कानून बनाने के लिए आगे बढ़ रहा है।
चांद पर पहुंच गया भारत, एक बड़ी उपलब्धि है, क्या कहेंगे?
नहीं देखिए, चांद पर पहुंचना एक उपलब्धि है, मगर वो संकल्पों को सिद्ध करने का सबसे बड़ा लक्ष्य माननीय नरेंद्र मोदी जी ने लिया था। भारतीय सेनाएं 2 लाख करोड़ के बजट पर खड़ी थी, आज वो 6 लाख करोड़ के विशाल बजट पर खड़ी है। हम दुनिया में तेज गति से बढ़ने वाली इकोनॉमी के रूप में चिन्हित हुए हैं। हम अपनी गरीबी की रेखाओं को क्रॉस करके 13 करोड़ भाइयों को ऊपर ला पाने में सफल हुए हैं। अति गरीबी से मुक्ति हम 5 लाख का कार्ड हर एक के जेब में डाल पाने में सफल हुए हैं, ताकि हम गरीबों के स्वास्थ्य की सुविधाएं सुलभ करा दें, उनके बच्चों के पढ़ने के प्रबंधन सुलभ करा दें और बदलते माहौल में एक ऐसा भारत बने जो आज 5वें नंबर की इकोनॉमी बनकर आया है, लेकिन 2027 तक भारत वर्ल्ड की तीसरी इकोनॉमी बनने के लिए एकदम आगे बढ़ रहा है और उसे भारतीय बच्चों का लगातार सहयोग मिल रहा है।
एक अफीम को लेके भाई साहब के आपने वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन से मुलाकात की और करीब इस अफीम बेल्ट में मध्य प्रदेश और राजस्थान के 1 लाख किसान बढ़ाए जाने की एक मांग रखी और साथ ही जो 5% जो मार्फिन की मात्रा है उसको समाप्त करने की भी बात की। तो क्या इन तमाम बातों पर वित्त मंत्री ने सहमति जताई और कब तक के अफीम नीति का फैसला हो जाएगा?
नहीं, देखो, सहमति असहमति नहीं होती, पॉलिसी है जो भिन्न भिन्न प्रोसेसों से आगे बढ़ती है।
जी
मैं अध्ययन आधारित काम करता हूं और जब मैं लगातार लगातार हर वर्ष पट्टों की संख्या बढ़ा पाने में सफल हुआ हूं, तो मैं चाहता हूं कि ये 10वां वर्ष है और इसमें मैक्सिमम पट्टे रिलीज किए जाएं। इसलिए मैंने भी पूरी ताकत से मैक्सिमम मांगा है और मुझे भरोसा है कि जब जब मैं कहता हूं सरकारें उस बात को मानने के लिए काम तो करती है। और इसलिए निर्मला सीतारमन जी, भारत सरकार, नरेंद्र मोदी जी का नेतृत्व हमारी बातों को लगातार संज्ञान में लेते हुए आगे बढ़ता है और मैं आशावादी हूं कि मेरी मांग को भी संज्ञान में लिया जाएगा।
जी, धन्यवाद। तो आप थे सांसद सुधीर गुप्ता, जो कि मानसून सत्र के बाद यहाँ Nimach आए हुए थे, कार्यकर्ताओं से मिले और साथ ही उन्होंने तमाम मुद्दे पर Neemuch टुडे से चर्चा की। Neemuch टुडे के लिए राकेश सोन की रिपोर्ट।